हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। मेरे भाई, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आप झारखंड से हो और अपना ओबीसी प्रमाण पत्र बनाना चाहते हो झारखंड में, ठीक है, तो भाई आप इसके लिए self declaration form को कैसे भरोगे, self declaration form कहां से आपको डाउनलोड करना होगा, ठीक है, तो मैं आपको ये टू जेड जानकारी देने वाला हूं कि कैसे आपको self declaration यानी स्व घोषणा पत्र अपना झारखंड ओबीसी बनाने के लिए भरना होता है और कैसे इसे डाउनलोड करना होता है, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले आपको इसके लिए गूगल या क्रोम ब्राउजर के ऊपर आ जाना है। यहाँ पे आपको झार सेवा लिख करके सर्च करनी होती है, ठीक है। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, झार सेवा आपको लिख करके इसे सर्च करनी है। जैसे ही सर्च करोगे मेरे भाई, जो पहला वेबसाइट यहाँ पे देखने को मिलेगा झार सेवा dot Jharkhand dot G O V dot in, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इसके ऑफिशियल पोर्टल के ऊपर रिडायरेक्ट किया जाएगा। अब यहाँ पे देखो, एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा डाउनलोड डिक्लेरेशन का, ठीक है, डाउनलोड डिक्लेरेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे, जितने भी डिक्लेरेशन होते हैं, जितने भी घोषणा पत्र होते हैं, सारे आपके डाउनलोड हो जाएंगे। अब देखो मेरे भाई, जो घोषणा पत्र आपका डाउनलोड होगा ये आपका 10 से 12 पेज के अंदर होगा। और ये जितने भी घोषणा पत्र होंगे दोस्तों, वो कोई आपका जाति प्रमाण पत्र का होगा, कोई आय का होता है, कोई आवासीय का होता है। आपको सीधा स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है। जब नीचे आप आओगे ना, तो एक यहाँ पे देखने को मिलेगा प्रपत्र 3, ठीक है। देखो आप यहाँ पे सीधा मैं आपको लेकर के आ जाता हूँ यहाँ नीचे, ठीक है। अब जब नीचे आप आओगे तो यहाँ पे देखो एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पे थोड़ा और नीचे आप, आपको आ जाना है, ठीक है। देखो प्रपत्र 8, ठीक है, माफ कीजिएगा प्रपत्र 3 नहीं, प्रपत्र 8, यहाँ पे आप देख सकते हो प्रपत्र 8। और ये कितने पेज नंबर में है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। आप देख पा रहे होंगे ये पेज नंबर 8 के अंदर है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे तो ये पेज नंबर 8 के अंदर है भाई। 8 नंबर पेज के अंदर जो आपका प्रपत्र 8 है ना, ये आपको सबसे पहले तो फोटोकॉपी के दुकान पे जाकर के फोटोकॉपी इसका प्रिंट निकाल लेना है और आपको इसे भरना होता है। जब आप इसे भरोगे उसके बाद जब अपना ओबीसी प्रमाण पत्र अप्लाई करोगे, Jharkhand OBC प्रमाण पत्र अप्लाई करोगे, ठीक है, कैसे आपको अप्लाई करना है ये भी ऑलरेडी मैंने वीडियो में बता दिया है, तो वहां से आप चेक कर, चेक कर सकते हो, ठीक है। Jharkhand OBC प्रमाण पत्र जब आप अप्लाई करोगे मेरे भाई, अप्लाई करोगे उस समय self declaration आपसे मांगा जाएगा, ठीक है। तो जब आपका self declaration मांगा जाएगा तो यही आपको self declaration को अपलोड करना होता है भर करके, ठीक है। जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ यही आपका self declaration मेरे भाई भर करके आपको अपलोड करना होगा self declaration के कॉलम में, ठीक है, स्व घोषणा पत्र के कॉलम के अंदर। अब चलिए मैं आपको इसे भरना सिखा देता हूँ कैसे आपको भरना है। अगर यहाँ पे आप गौर कर पा रहे होंगे तो देखो यहाँ पे कह रहा है कि आवेदक के द्वारा स्वयं के लिए अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची 1 अथवा पिछड़ा वर्ग 2 के आ, का जाति प्रमाण पत्र के निमित्त क्रीमी लेयर रहित, ठीक है, मतलब Jharkhand OBC के तहत जो आप एनसीएल बनाते हो, नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट बनाते हो, अब देखो मैं आपको अगर ओबीसी एनसीएल और ओबीसी आपको क्रीमी लेयर और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के विषय में नहीं समझ में आता है तो थोड़ा सा मैं आपको इसके विषय में बेसिक जानकारी दे देता हूँ। देखो जो ओबीसी एनसीएल होता है ना दोस्तों, ओबीसी एनसीएल और ओबीसी क्रीमी लेयर, ठीक है, ओबीसी सीएल कह सकते हो, क्रीमी लेयर। तो देखो जो एनसीएल होता है वो कौन होते हैं और सीएल कौन होते हैं, क्रीमी लेयर कौन होते हैं। तो एक साल के भीतर यानी एक फाइनेंशियल ईयर, एक वित्तीय वर्ष के भीतर जिनका पारिवारिक इनकम किसी भी स्रोत से आठ लाख से अधिक होता है वो क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। आठ लाख से जिनका भी अधिक होता है वो क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं। वहीं दोस्तों एक वर्ष के भीतर जिनका भी पारिवारिक आय किसी भी स्रोत से, चाहे वो वेतन हो या फिर कृषि से हो या फिर व्यवसाय से हो, आठ लाख से कम होता है, वो यहाँ पे कौन से वर्ग में आएंगे, तो वो ओबीसी एनसीएल वर्ग में आएंगे, नॉन क्रीमी लेयर वर्ग में आएंगे, ठीक है। अब नॉन क्रीमी लेयर बनाने के लिए आपको ये self declaration form को भरना होगा। अब चलिए मैं आपको भरना बता देता हूँ। यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, तो अपना नाम लिखना है। यहाँ पे आप अपने पिताजी का नाम लिखेंगे, यहाँ पे अपने गांव का नाम, यहाँ पे ब्लॉक, यहाँ पोस्ट ऑफिस अपना, यहाँ थाना हो गया, फिर आपको यहाँ अनुमंडल लिखना है, आगे दोस्तों जिला का नाम, पिन कोड और यहाँ पे अपना राज्य झारखंड का नाम लिखना है, ठीक है। अथवा दिया गया है, आपको इसे अथवा वाला बॉक्स में खाली छोड़ देना है, कुछ भी नहीं भरना है, ठीक है। फिर आप नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद मेरे भाई देखो यहाँ पे कह रहा है मैं भारत का नागरिक हूँ, तो यहाँ पे आप टिक कर देना। फिर यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल देना, मोबाइल नंबर यहाँ पे आप डालोगे। फिर से मेरे भाई आपको अपना गांव का नाम डालना है, अपने ब्लॉक का नाम, फिर अपना पोस्ट ऑफिस, अपना थाना का नाम, अपना अनुमंडल, फिर अपना जिला हो गया, फिर अपना पिन कोड, अपना राज्य का नाम, ठीक है। इतना करोगे उसके बाद देखो यहाँ पे अपने जाति का नाम डालना होता है। जैसे मैं कोयरी कुशवाहा से हूँ तो मैं यहाँ पे कोयरी लिखूंगा, ठीक है, के ओ I R I, ठीक है, के ओ I R I मैं यहाँ पे लिख लूँगा, ठीक है। वैसे ही आप जो भी जाति से आते होंगे वो अपने जाति का नाम आप लिख लीजिएगा। फिर आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के क्रम में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या लिखना है, तो मेरे माता पिता की वेतन से वार्षिक आय रुपए में, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आ, वेतन से, वेतन मतलब देखो ना तो मेरे पिताजी जॉब पे हैं ना मेरे माँ जॉब पे है, तो वेतन से मुझे जीरो रुपया प्राप्त होता है। कृषि होती है हमारे यहाँ, तो मैं कृषि से मेरा नब्बे हज़ार आता है, तो मैं नब्बे हज़ार यहाँ पे लिख लूँगा। आप भी नब्बे हज़ार अस्सी हज़ार लिख लेना, कोई इशू नहीं है। फिर देखो अन्य स्रोत व्यापार व्यवसाय कुछ है नहीं, तो भाई यहाँ पे जीरो डाल देना, ठीक है। जीरो डालोगे फिर आपको नीचे आ जाना है दूसरा पेज, ठीक है। आठवां के बाद नौवां पेज भी आपको प्रिंट आउट निकलवा लेनी है।
बस इतना आप डालोगे। इतना डालने के बाद देखो कह रहा है मैं प्रमाणित करता हूँ बारहवां नंबर में यहाँ पे मौजा, मौजा का मतलब होता है गांव का नाम यहाँ पे आप डालोगे। अपना खाता संख्या डालोगे। खाता संख्या कहने का मतलब है यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट का खाता संख्या मत समझ लेना, ठीक है। खाता संख्या कहने का मतलब है कि जो भी आपका ज़मीन है ना उसका खाता नंबर क्या है, ठीक है, आपका खतियान का खाता नंबर क्या है। फिर खाता नंबर डाल लोगे तो फिर अपना प्लॉट नंबर यहाँ पे डालोगे। जो भी प्लॉट देखो जैसे खाता नंबर के तहत जितना भी ज़मीन होगा वो आपका होगा, आपके चाचा का होगा, आपके जितने भी पड़ोस होंगे उनका होगा, ठीक है। एक ही खतियान के अंदर तो उसमें से जो भी आप, आपका प्लॉट होगा ना वो प्लॉट नंबर यहाँ पे आप डाल दोगे। फिर अपना वार्ड का जो है वो डालोगे नाम, मतलब वार्ड नंबर डालोगे, नाम नहीं, वार्ड नंबर जो भी होगा वो आप डाल लोगे। उसके बाद जो भी खतियानी रैयत है, ठीक है, खतियानी रैयत का मतलब होता है जिनके नाम पे खतियान आपका है वो आप यहाँ पे डाल दोगे। अब इतना करने के बाद मेरे भाई देखो खतियानी रैयत का नाम फिर से आपको यहाँ एक बार डालना है, ठीक है। खतियानी रैयत का नाम फिर से एक बार आपको डालना है। कहने का मतलब है खतियान जिनके भी नाम पे है उनका नाम आप यहाँ पे डाल दोगे, ठीक है। अब चतुर्थ पीढ़ी में यहाँ पे देखो, चतुर्थ पीढ़ी में यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, तृतीय पीढ़ी में अपने पिताजी का नाम, द्वितीय पीढ़ी में अपने दादाजी का नाम और प्रथम पीढ़ी में आपके दादाजी के पिताजी का नाम आपको लिख देना है, ठीक है। इतना करने के बाद फिर देखो आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आवेदक का सिग्नेचर कहा गया है तो आपको अपना सिग्नेचर कर देना है, ठीक है। जिस भी प्रकार से आप सिग्नेचर करते होंगे उस प्रकार से आपको सिग्नेचर कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपना इस प्रकार से सिग्नेचर कर लूँगा। इसी प्रकार से भाई जिस जैसे आप सिग्नेचर करते होंगे आप कर लेना। फिर देखो ये दोनों पेज में यहाँ पे एक बड़ा सा बॉक्स आपको खाली स्थान देखने को मिल रहा है। आप एक काम अगर करवा लेते हो, इस वाले बॉक्स में जो खाली स्थान बच रहा है यहाँ पे मुखिया का जो मोहर है और उनका सिग्नेचर है, ठीक है, उनका सिग्नेचर और मोहर यहाँ पे मरवा लेते हो तो ये वेरीफाई हो जाता है और आपके लिए बेस्टम बेस्ट हो जाता है। कहने का मतलब है कि आप अगर इसे फिर अपलोड करते हो ना झारखंड ओबीसी, जब आप ऑनलाइन अप्लाई करोगे और वहाँ पे जा कर के इसे जब अपलोड करिएगा तो भाई आपका रिजेक्ट होने का चांस जो है वो जीरो परसेंट होगा। क्योंकि देखो आप मान लो आप जितने भी डेटा को भर रहे हो, जितना भी आपने यहाँ पे फॉर्म में भरा है, जानकारी दिया हुआ है, वो आपके अलावा कोई तो नहीं जान रहा है, ठीक है। लेकिन आपके अलावा वो आपके गांव का मुखिया जान रहा है और आपके गांव स्तर पे कौन सरकार है, आपका मुखिया है, तो मुखिया वेरीफाई कर देता है तो भाई वो हंड्रेड परसेंट आपका जेन्युइन माना जाता है, ओरिजिनल माना जाता है और इस कारण से रिजेक्ट होने का चांस जो है वो जीरो परसेंट होता है। तो इतना आप काम कर लेना। फिर इसे आप जो है वो झारखंड ओबीसी अप्लाई करते वक्त अटैच एनेक्सर के अंदर जहाँ पे self declaration मांगा जाएगा वहाँ पे आप इसे अपलोड कर दीजिएगा। फिर आप जो है आपका काम हो जाएगा। फिर आपका जो झारखंड ओबीसी है वो आपका बन जाता है। एक बार झारखंड ओबीसी बन जाने के बाद आप स्टेट लेवल, सेंट्रल लेवल का ओबीसी अप्लाई करिएगा। सेंट्रल लेवल का जो ओबीसी होता है दोस्तों वो आपका एक दिनों के भीतर भीतर बन जाता है, चौबीस घंटे के भीतर बन जाता है, जब आपका स्टेट ओबीसी जो है वो बन जाता है तब, ठीक है। तो ए टू जेड मैंने आपको प्रोसेस यहाँ पे बताने का प्रयास किया है। किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट हो या फिर प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हो। बाकी दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।